दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है Fantasy Army की एक और नई वीडियो के अंदर। आज मैं आपसे बात करने वाला हूं Gujarat Titans versus Royal Challengers Bangalore के बीच में जो इस आईपीएल का 45वां मुकाबला आज आपको खेला जाता हुआ दिखेगा। इस मैच में कैसे आपको अपनी फैंटेसी टीम बनानी है, वो कौन से खिलाड़ी हैं जिनको आपको ग्रैंड लीग में ट्राई करना है, वो कौन से खिलाड़ी हैं जिनको आपको ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन करना है, वो कौन से खिलाड़ी हैं जिनका सिलेक्शन परसेंट तो आज के मैच में काफी ज्यादा कम है, लेकिन अगर आप उनका सामने वाली टीम के सामने रिकॉर्ड देखोगे वो इतना अच्छा है कि अगर आप उन खिलाड़ियों को अपनी ग्रैंड लीग की टीम के अंदर ट्राई करोगे तो आप लोगों की जो रैंक है वो ग्रैंड लीग के अंदर काफी अच्छी आ सकती है। देखो इस वीडियो के अंदर ना मैं आप लोगों को ग्रैंड लीग की छह टीम्स यहां पर जरूर बना के दिखाऊंगा, लेकिन मेरा जो मेन काम है वो ये है कि मैं आप लोगों को ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशन बनाना सिखाऊं। आज के मैच में किस तरीके के कॉम्बिनेशन वर्क कर सकते हैं, कौन-कौन से खिलाड़ियों को आप कैसे कैसे ट्राई कर सकते हो, ये सारी चीजें आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो अगर आज के मैच में आप लोग ग्रैंड लीग खेल रहे हो तो इस वीडियो को शुरू से लेके अंत तक आप लोग जरूर वॉच करिएगा।
दोस्तों उससे पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, जिस भी भाई ने अभी तक हमारे Fantasy Army चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो आप सब्सक्राइब जरूर करिएगा, क्योंकि हर एक वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलने चाहिए, तो बेल आइकन आप लोग यहाँ पे जरूर क्लिक कर दीजिएगा। अब आप लोग अगर अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े ना, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक दे रखा है। इस वाले लिंक पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ जाएंगे। एक तो ये तरीका हो गया टेलीग्राम से ज्वाइन करने का। एक दूसरा तरीका आपको बताता हूं, इस चैनल के Fantasy Army चैनल के अबाउट सेक्शन में जाइएगा, ये अबाउट का बटन दिख रहा है, इस पे क्लिक करके ना आप लोग टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं। यहां पे आप देख सकते हैं टेलीग्राम ज्वाइन लिंक का लिंक है, इस पे क्लिक करके आप जुड़ सकते हैं। तो जल्दी से टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए क्योंकि फाइनल टीम आपको यहीं पे मिलेगी।
तो दोस्तों जो तरीका मैंने आपको टेलीग्राम चैनल से जुड़ने का बताया है, फटाफट से टेलीग्राम चैनल से जरूर जुड़ जाइएगा। एक तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, या फिर आप इस चैनल के अबाउट सेक्शन में चले जाइए, वहां पे मैंने आपको अपने टेलीग्राम चैनल का लिंक दे रखा है, जाके जुड़ जाइए। क्योंकि टॉस के बाद की जितनी भी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है, चाहे वो प्लेइंग 11 हो, चाहे वो मेरे ऑडियो नोट्स हो, या फिर मेरी स्मॉल लीग की फाइनल टीम हो, सब कुछ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फटाफट से टेलीग्राम चैनल से जरूर जुड़ जाइएगा। और अगर आप लोगों को ये वीडियो यहां पर पसंद आती है, वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। 5000 लाइक का बहुत छोटा सा टारगेट आप लोगों के सामने रख रहा हूं। I hope कि आप 5000 लाइक कंप्लीट करवाएंगे, तो लाइक का बटन जरूर दबा दीजिएगा। तो चलिए फिर इस वीडियो को यहां से स्टार्ट करते हैं। ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से समझिएगा। सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं पिच रिपोर्ट के बारे में, ताकि आज के मैच में जो मैंने ग्रैंड लीग की टीम्स बनाई है वो किस लिए बनाई है और क्यों बनाई है, ये चीज आपको समझ में आ जाए। तो मैच खेला जाएगा नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद में, यानी कि गुजरात टाइटंस के होम ग्राउंड में आपको ये मैच जो है खेला जाता हुआ दिखेगा।
बात करते हैं सबसे पहले पिच रिपोर्ट के बारे में कि नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद की हमें पिच जो है कैसी देखने को मिलेगी। देखो इस सीजन आईपीएल के टोटल ना चार मुकाबले नरेंद्र मोदी स्टेडियम पे खेले गए हैं और उन चार मुकाबलों के अंदर हमने क्या देखा है कि जो पिच थी ना वो बल्लेबाजों के लिए सबसे ज्यादा अच्छी थी, बल्लेबाजों के लिए सबसे ज्यादा अच्छी थी। हालांकि यहां पर जो मैच नंबर वन हुआ था और जो मैच नंबर टू यहां पर हुआ था उसमें आपको 160 170 के आसपास ही स्कोर देखने को मिला था, क्योंकि वहां पर क्या है टीमें थोड़ा सा संभल के खेल रही थी, बाउंड्रीज वहां पे थोड़ी सी बड़ी थी, आउटफील्ड भी उस टाइम उतनी ज्यादा तेज नहीं थी। लेकिन जब मैच नंबर थ्री यहां पर हुआ ना तो उस टाइम जो बाउंड्रीज थी ना वो थोड़ी सी छोटी कर दी गई। अगर आपने ये चीज नोटिस करी हो तो मैच नंबर वन और मैच नंबर टू में बाउंड्रीज बड़ी थी, लेकिन जब मैच नंबर थ्री हुआ ना अहमदाबाद में, बाउंड्रीज को थोड़ा सा छोटा कर दिया गया और फिर वहां पर जो है रन बनने हमें वहां पर दिखे, रन बनते हुए दिखे, 200-200 बने। फिर उसके बाद जब मैच नंबर फोर हुआ वहां पर तो गुजरात ही खेली खराब थी, इसलिए गुजरात ने 83 रन बनाए थे, जहां पे दिल्ली जो है मैच को आराम से जीत गई थी, वो मैच तो आपको याद होगा। तो यहां पर जो चारों मैचेस हुए हैं ना, चारों मैचेस के अंदर हमें जो पिच देखने को मिली है वो बल्लेबाजों के लिए सबसे ज्यादा अच्छी है। बात करें अगर हम यहां पर बॉलर्स के बारे में तो देखिए नरेंद्र मोदी स्टेडियम पे ना इस सीजन जो चार मुकाबले खेले गए हैं उन चारों मुकाबलों में ना फास्ट बॉलर को पिच से बहुत ज्यादा मदद नहीं मिली है। तेज गेंदबाजों को एक्स्ट्रा बाउंस यहां पे जरूर मिल रहा है, लेकिन तेज गेंदबाजों को यहां पर मूवमेंट नहीं मिल रहा, ये चीज ध्यान रखिएगा। बात करूं अगर मैं स्पिनर की तो इस सीजन भैया स्पिनर के लिए भी ज्यादा टर्न नहीं है, ये चीज ध्यान रखिएगा। लेकिन मैं आपको एक चीज बता दूं, यहां पर यह मैच ना दोपहर साढ़े तीन बजे खेला जा रहा है, तो विकेट जो है हो सकता है थोड़ा सा ड्रायर साइड पे हो तो स्पिनर को थोड़ा बहुत पिच से टर्न मिल जाए। तो राशिद खान हो गए, नूर अहमद हो गए, करण शर्मा हो गए, Will Jacks हो गए, ये सब थोड़ा सा आपके लिए काम आ सकते हैं। इवन रवि श्रीनिवासन, साई किशोर हो गए, ये आपके लिए काम आ सकते हैं। तो स्पिनर को टर्न मिल सकता है क्योंकि ये मैच दोपहर का है और विकेट जो है थोड़ा सा ड्रायर साइड पे होगी तो टर्न मिल सकता है। लेकिन तेज गेंदबाजों को मदद पहले भी नहीं थी और अब भी नहीं होगी, ये चीज ध्यान रखना। बाकी फास्ट बॉलर अगर आपको लेने हैं तो वो फास्ट बॉलर कवर करिए जो आपको डेथ ओवर्स में बॉलिंग दे रहे हो, या फिर वो फास्ट बॉलर कवर करिए जो आपको हर मैच में एक या दो विकेट तो निकाल के दे रहे हो, वरना ज्यादा बॉलर्स आपको यहां पर नहीं लेने। जितने ज्यादा बल्लेबाज लोगे उतना ज्यादा प्रॉफिट आपको होने वाला है, ये चीज यहां पे ध्यान रख के चलिएगा। बात करते हैं आज के मैच में गुजरात टाइटंस की प्लेइंग इलेवन क्या रहेगी और गुजरात टाइटंस की तरफ से चार चार ओवर की बॉलिंग कौन करेगा वो आपको बता देता हूं। रिद्धिमान साहा शुभमन गिल टीम के लिए आपको ओपनिंग करते हुए दिखेंगे। वन डाउन पे साई सुदर्शन, फिर Omarzai, David Miller, Shahrukh Khan, Tewatia, Rashid Khan, Sai Kishore, Mohit Sharma, Noor Ahmad, Sandeep Warrier. ये रहेगी गुजरात टाइटंस की प्लेइंग इलेवन, ये रहेगा गुजरात टाइटंस का बैटिंग ऑर्डर। गुजरात टाइटंस की तरफ से चार चार ओवर की बॉलिंग कौन करेगा? देखो राशिद खान चार ओवर पूरे करेंगे, मोहित शर्मा चार ओवर पूरे करेंगे, इसके अलावा नूर अहमद भी चार ओवर आपको पूरे करते हुए दिखेंगे। आखिरी बचे हुए जो यहाँ पर आठ ओवर है ना, वो डिवाइड होंगे यहाँ पर तीन बॉलर में। कैसे कैसे, साई किशोर आपको यहाँ पर जो है तीन ओवर के आसपास डालते हुए दिखेंगे, संदीप वॉरियर आपको तीन ओवर के आसपास डालते हुए दिखेंगे और यहाँ पर उमरजाई जो है दो ओवर के आसपास डालते हुए दिखेंगे। टीम क्या कर सकती है कि यहाँ पर नूर अहमद का भी एक ओवर रोक दे, तो एक ओवर जो नूर अहमद का रोका जाएगा वो भी उमरजाई के पास जा सकता है। ये चीज यहाँ पे ध्यान रख के चलिएगा। अब इनकी तरफ से डेथ ओवर में बॉलिंग कौन करेगा? देखो मोहित शर्मा तो कंफर्म है कि दो ओवर यहां पर गुजरात की तरफ से डेथ में कर रहे हैं। दूसरी साइड से डेथ ओवर में बॉलिंग ना साई किशोर कर रहे हैं लास्ट दो मैचेस में। लेकिन यहां पर आपको एक ओवर ना राशिद खान का भी देखने को मिल सकता है, क्योंकि पिछले साल गुजरात की टीम ना यहां पर राशिद खान को डेथ ओवर्स में यूज कर रही थी, यानी कि आखिरी के चार ओवर में एक ओवर राशिद खान का पिछले साल वो बचा रहे थे, तो हो सकता है कि आपको जल्दी ही राशिद खान डेथ ओवर में भी बॉलिंग करते हुए दिख जाए। अब इन सभी प्लेयर्स के रिकॉर्ड देखें तो वो आप लोगों को मिलेंगे स्मॉल लीग की वीडियो में। आप कहोगे कि भाई आपने सारे प्लेयर्स के स्टैट्स नहीं बताए। देखो यार, इस वीडियो के अंदर ना अगर मैं सभी प्लेयर्स के रिकॉर्ड आपको बताऊं ना तो वीडियो बहुत ज्यादा लंबी हो जाएगी, अराउंड पचास एक घंटे की वीडियो हो जाएगी। इसलिए मैंने सभी प्लेयर्स के रिकॉर्ड आपको एक अलग वीडियो में बता दिए हैं, उसको जाके आप देख सकते हैं। अब बात करते हैं आज के मैच में रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की टीम न्यूज क्या रहेगी और इनकी आज के मैच में प्लेइंग इलेवन क्या रहेगी। टीम न्यूज इनकी वही है कि भैया ग्लेन मैक्सवेल नहीं खेलेंगे और, और यहां पर और कोई न्यूज नहीं है, बस यही न्यूज है। आज के मैच में आरसीबी की प्लेइंग इलेवन क्या रहेगी वो देख लेते हैं। विराट और फाफ आपको ओपन करते हुए दिखेंगे, वन डाउन पे Will Jacks, फिर Rajat Patidar, Cameron Green, Mahipal Lomror, Dinesh Karthik, Swapnil Singh, Karan Sharma, Lockie Ferguson, Mohammed Siraj, Yash Dayal. ये रहेगी आरसीबी की प्लेइंग इलेवन, ये रहेगा आरसीबी का बैटिंग ऑर्डर। आरसीबी की तरफ से आपको चार चार ओवर की बॉलिंग कौन करता हुआ दिखेगा? आप ये लगा सकते हो कि कैमरन ग्रीन तीन ओवर कर जाएंगे, स्वप्निल सिंह तीन ओवर कर जाएंगे, करण शर्मा तीन ओवर, लॉकी फर्गसन तीन ओवर, मोहम्मद सिराज तीन ओवर, यश दयाल तीन ओवर, दो ओवर यहां पर Will Jacks के पास चले जाएंगे, ये चीज ध्यान रखिएगा। तो ये रहेगा इनका बीस ओवर का कुछ हिसाब। आप कहोगे कि भाई यहां पर कोई भी चार ओवर कंप्लीट नहीं करेगा, डिपेंड करेगा कि कौन उस टाइम अच्छी बॉलिंग कर रहा है। आरसीबी की तरफ से किसी ने भी अभी अच्छी बॉलिंग नहीं करी, तो यहां पर यह बता पाना मुश्किल है कि चार चार ओवर यहां पर पूरे करेगा कौन। डेथ ओवर में बॉलिंग कौन करेगा? देखो मोहम्मद सिराज और यश दयाल को डेथ में बॉलिंग करनी है, ठीक है, ये बात कंफर्म है। लेकिन यहां पर अगर टीम लॉकी फर्गसन को यूज करती है ना तो ये डेथ ओवर में विकेट निकाल सकते हैं, बट टीम इनको डेथ के बजाय सिर्फ और सिर्फ मिडल ओवर्स में यूज कर रही है, जिस वजह से बहुत ज्यादा विकेट लॉकी फर्गसन को मिल नहीं रही है। अब इन सभी प्लेयर्स के भी अगर आप लोगों को रिकॉर्ड देखने हैं तो आप स्मॉल लीग वाली वीडियो में चले जाइएगा, वहां पर इन सभी प्लेयर्स के भी रिकॉर्ड मैंने आपको दिखा दिए हैं। अब देख लेते हैं आज के मैच में आप लोगों को ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन किसको करना है इसके बारे में बता देता हूं। देखिए मेरे हिसाब से ना आज के मैच में ग्रैंड लीग में पांच ऐसे खिलाड़ी हैं जिनको आप कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो। लेकिन आप कहोगे कि भाई आपने तो यहां पर छह खिलाड़ी लिखे हुए हैं, नहीं करना आपको पांच ही को कैप्टन वाइस कैप्टन है। एक खिलाड़ियों को बहुत सारे लोगों ने कैप्टन वाइस कैप्टन किया है, तो उनका सिर्फ रिकॉर्ड देखना, फिर डिसाइड करना कि उनको कैप्टन वाइस कैप्टन करना है या नहीं करना है। देखो सबसे पहला नाम है यहां पर कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के ऑप्शन में रन मशीन विराट कोहली का। एक तो इस सीजन 430 रन बना चुके हैं, फॉर्म विराट कोहली का काफी अच्छा चल रहा है, इस मैदान पे बहुत अच्छा करते हैं। अगर आप देखोगे इनका रिकॉर्ड तो 116 का एवरेज है इनका गुजरात के आगे, गुजरात के आगे 116 का एवरेज, 6 टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मुकाबलों में दो सौ अट्ठावन रन इस मैदान पे बना चुके हैं। बैटिंग विकेट पे बहुत अच्छा करते हैं, तो कम से कम 4 से 5 टीम ऐसी बनाइए जहां पर विराट कोहली या तो आपके कैप्टन हो या फिर आपके वाइस कैप्टन हो, ये चीज यहां पे ध्यान रख के चलिएगा। उसके बाद यहां पर अगले खिलाड़ी हैं Cameron Green, with the bat and ball दोनों से काम आ जाएंगे। बॉलिंग में आपको 1 से 2 विकेट भी निकाल के दे देंगे, बैटिंग में तीसरे राउंड पे बैटिंग भी करके दे देंगे। कंप्लीट ऑलराउंडर है, कम से कम 2 से 3 टीम आप ऐसी जरूर बनाइएगा जहां पर आप इनको कैप्टन करें, क्योंकि कैमरन ग्रीन का क्या है कि बैटिंग विकेट पे आपको 25-30 रन भी बना के दे देंगे, बॉलिंग में एक आधी विकेट भी निकाल के दे देंगे और कैचिंग पोजीशन पे भी रहते हैं तो 1-2 कैचेस भी वहां पर पकड़ लेंगे। मतलब 60 से 70 फैंटेसी पॉइंट दे सकते हैं कैमरन ग्रीन आज के मैच में, तो इनको भी 2-3 टीम के अंदर आप कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर करिएगा। उसके बाद यहां पर अगले खिलाड़ी हैं कप्तान शुभमन गिल। यार इस मैदान पे अगर आप गिल को कप्तान नहीं करोगे तो फिर तो यहां पर दिक्कत ही दिक्कत है, और गिल का मामला तो दिल का मामला है, तो भैया इनको कैप्टन करके चलिए और कम से ना कम से कम 3-4 टीमों में भैया गिल साहब को कप्तान करिएगा। रीजन सिंपल सा है, बैटिंग विकेट पे गिल साहब का रिकॉर्ड हमेशा ही बेहतर रहता है, इस मैदान पे 64 का एवरेज भी गिल साहब का आपको देखने को मिल जाएगा। उसके बाद एक ऐसा खिलाड़ी जिसको बहुत कम लोग कैप्टन वाइस कैप्टन करेंगे, साई सुदर्शन। अगर आप लोगों ने मेरी पिछली वाली लाइव स्ट्रीम देखी होगी तो मैंने क्या बोला था आपको कि यार मेरा मन है साई सुदर्शन को कप्तान करेगा, मैंने कर भी लिया था, लेकिन मैंने आप लोगों के बारे में सोचा कि यार आप लोग इतना देख रहे हो, मुझे कम से कम उस टाइम 10-12 हजार लोग देख रहे थे, तो मैंने सोचा यार 10-12 हजार लोगों को अगर मैं साई सुदर्शन कैप्टन करने को बोल दूं, बाई चांस कर लिया आपने और ये जीरो पे आउट हो गए तो आप गाली तो मुझे दोगे, तो इसलिए मैंने वहां पर सेफ खेलते हुए शुभमन गिल को कप्तानी के लिए बोल दिया और वो चले ही नहीं, और तब किसी ने कुछ नहीं बोला। क्यों? क्योंकि सभी लोगों का कप्तान यूनिवर्स के अंदर शुभमन गिल ही था, तो इसलिए लोगों को दिक्कत ही नहीं पड़ी। लेकिन अगर साई सुदर्शन को मैं कप्तान बनता और नहीं चलते तब गालियां पड़ती। तो यहां पर आपको बता दूं ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन करिएगा, एक साइड से एंकर करते हुए बढ़िया पारी खेल जाएंगे और 10 मुकाबले खेल चुके हैं इस मैदान पे, 416 रन है, 41 का एवरेज भी देखने को मिलेगा। Rashid Khan with the bat and ball दोनों से काम आ जाते हैं, कम से कम 2-3 टीम आप ऐसी जरूर बनाइए जहां पे राशिद खान कप्तान हो। 13 मुकाबले खेले हैं आरसीबी के आगे, 15 विकेट है, 14 मुकाबले खेले हैं इस मैदान पे, 56 रन भी है, 17 विकेट भी है। और आरसीबी की टीम आपको पता है स्पिनर्स के आगे स्ट्रगल करती है, खास करके विराट और फाफ तो थोड़ा सा यहाँ पर राशिद खान को सम्मान देते हैं, हिट नहीं करते हैं, लेकिन बाकी बल्लेबाज इनको सम्मान नहीं देंगे, इनको हिट करने के चक्कर में दो से तीन विकेट देके जाएंगे, तो Rashid Khan captain vice captain के एक अच्छे ऑप्शन रहेंगे। उसके बाद यहाँ पर जो अगले खिलाड़ी हैं वो हैं फाफ डुप्लेसिस। देखो फाफ डुप्लेसिस का सबसे पहले रिकॉर्ड देखना, तीन मुकाबले खेल चुके हैं फाफ डुप्लेसिस गुजरात टाइटंस के आगे, बहत्तर रन बनाए हैं, मात्र पच्चीस का एवरेज है। इस मैदान पे दो मुकाबलों में छब्बीस रन बना रखे हैं, मात्र तेरह का एवरेज है। तो फाफ डुप्लेसिस का अगर आप रिकॉर्ड देखोगे इस मैदान पे और गुजरात के आगे उतना अच्छा नहीं है, इसलिए मैंने आपको बोला कि पांच ऐसे खिलाड़ी हैं जिनको आप कैप्टन वाइस कैप्टन ऑप्शन में रख सकते हो। फाफ डुप्लेसिस को भी रख सकते हो, बहुत सारे लोगों ने कैप्टन वाइस कैप्टन किया भी है, लेकिन ज्यादा से ज्यादा एक टीम में करना, और मेरे हिसाब से आप अगर इनको नॉर्मल प्लेयर के रूप में लोगे ना तो वो ज्यादा सही रहेगा। अगर हर एक टीम में अगर आप फाफ को कप्तान करोगे ना, लॉस में जाने के चांसेस थोड़े से ज्यादा रहेंगे, ये चीज यहां पे ध्यान रख के चलिएगा। तो ये पांच खिलाड़ी हैं जिनको आप आज के मैच में as captain vice captain grand league के अंदर ट्राई कर सकते हो। अब ग्रैंड लीग के अंदर डिफरेंशियल खिलाड़ी कौन से रहेंगे जिनको आज के मैच में ट्राई किया जा सकता है? सबसे पहला नाम रहेगा यहां पर किलर मिलर उर्फ डेविड मिलर का। देखो डेविड मिलर की बात करूं, तैंतीस परसेंट सिलेक्शन है। अगर आप इनका आरसीबी के आगे रिकॉर्ड देखोगे सत्ताईस का एवरेज है, इस मैदान पे रिकॉर्ड देखोगे अड़तीस का एवरेज है, बेहद ही शानदार रिकॉर्ड है इनका। और आपको बता दूं अगर आज के मैच में आपको सेकंड बैटिंग करते हुए दिखे ना यहां पर गुजरात वाले, तो आंख बंद करके आप अपनी टीम में डेविड मिलर को लेना, एक साइड से एंकर करते हुए ना आपको चालीस से पचास रन बना के देंगे, ये चीज आप लिख के ले सकते हो मुझसे, क्योंकि इनका आईपीएल के अंदर सेकंड बैटिंग करते टाइम ना एवरेज जो है पैंतालीस का है, पैंतालीस का एवरेज है सेकंड बैटिंग करते टाइम, मैच को खत्म करके आते हैं। तो ये चीज ध्यान रखना, अगर आज के मैच में गुजरात की सेकंड इनिंग में बैटिंग आती है, डेविड मिलर आपके लिए सबसे अच्छे ऑप्शन रहेंगे जिनको आप ग्रैंड लीग के अंदर ट्राई कर सकते हो। उसके बाद अजमतुल्लाह उमरजाई, हैरानी की बात है कि यार सिर्फ सत्ताईस परसेंट सिलेक्शन है, लोगों ने उमरजाई को अपनी टीम में नहीं लिया, और उसके पीछे रीजन भी है कि परफॉर्मेंस उतनी आई नहीं है। लेकिन आप एक चीज देख के चलो कि ओमरजाई दो ओवर की आपको बॉलिंग भी दे रहे हैं, साथ ही साथ ओमरजाई आपको तीसरे डाउन पे बैटिंग भी दे रहे हैं। ये ऐसे बल्लेबाज हैं कि बैटिंग विकेट पे ना कभी भी आपको पच्चीस तीस रन बना के दे देंगे, बॉलिंग में अगर एक विकेट मिल गई तो आपका काम हो जाएगा, क्योंकि ये दोनों तरफ बॉल को मूव करा लेते हैं। और विराट कोहली को थोड़ी सी दिक्कत आती है जब बॉल शुरुआत में हरकत करती है, इवन फाफ का भी स्ट्रगल थोड़ा बहुत जब शुरुआत में मूवमेंट होता है ना तो दिक्कत उनको भी आती है। तो अगर इनको एक विकेट मिल गई और बैटिंग में पंद्रह बीस रन बना के चले गए, आपका काम हो जाएगा, इसलिए रख के चलिएगा। ये भी एक अच्छे ऑलराउंडर रहेंगे जिनको आप डिफरेंशियल खिलाड़ी के तौर पर अपनी ग्रैंड लीग की टीम में ट्राई कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे रहेंगे नूर अहमद, एक ही मुकाबला खेले हैं यहाँ पर आरसीबी के आगे, जिसमें दो विकेट निकाल रखी है, दस मुकाबले खेले हैं इस मैदान पे, दस विकेट निकाल रखी है। देखो अगर यहां पर सामने और कोई टीम होती ना, मैं नूर अहमद को बोलता आप मत लेके चलो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन सामने आरसीबी है। एक तो उनका स्ट्रगल आता है सबसे ज्यादा स्पिनर के आगे, दूसरा ऊपर से अगर वो स्पिनर चाइना मैन हो तब तो यहां पर बेड़ा गर्क है। तो यहां पर नूर अहमद को रखो, ये कम से कम दो विकेट निकालेंगे, क्योंकि आरसीबी वाले चाइना मैन बॉलर के आगे स्ट्रगल करते हैं और तेईस परसेंट सिलेक्शन है, पहले बॉलिंग सेकंड बॉलिंग दोनों में काम आ जाएंगे, क्योंकि यहां पर पहले बॉलिंग करते टाइम भी पिच ड्रायर साइड पे रहेगी और सेकंड बैटिंग करते टाइम अगर ड्रायर साइड पे नहीं रही तो आरसीबी अंडर प्रेशर जाएगी, तब इनको विकेट मिल जाएगी, ये चीज ध्यान रख के चलिएगा। उसके बाद यहां पर लॉकी फर्गसन अपनी पेस एंड बाउंस के लिए जाने जाते हैं, लगातार शॉर्ट पिच गेंदबाजी का यूज करते हैं, तेईस परसेंट सिलेक्शन है, विकेट टेकर बॉलर है। देखो अगर आरसीबी की टीम इनको डेथ ओवर में यूज करे ना, विकेट निकाल सकते हैं। हालांकि अपनी फॉर्मर टीम के आगे खेल रहे हैं, पिछले साल गुजरात से ही खेल रहे थे, अब आरसीबी से खेल रहे हैं। पहले बॉलिंग आती है ना, डायरेक्टली ले सकते हो, क्योंकि अगर इनको एक ओवर भी डेथ में मिल गया ना, ये दो विकेट निकाल के जाएंगे, तो इनको रख सकते हो, लेकिन दो ही तीन टीम में रखना, ज्यादातर टीमों में मत रखना, क्योंकि आरसीबी का जो बॉलिंग अटैक है ना वो उतना कुछ खास देखने को नहीं मिलेगा। आरसीबी के बॉलिंग अटैक में मुझे सिर्फ एक लॉकी फर्गसन अच्छे खिलाड़ी लगे, जिनका मैंने नाम आपको यहां पर बता दिया है। तो ये चार खिलाड़ी हैं जिनको ग्रैंड लीग में एज डिफरेंशियल खिलाड़ी आप लोग ट्राई कर सकते हो। दोस्तों अब देखते हैं आज के मैच में आप लोगों को स्मॉल लीग की टीम कैसे बनानी है। अब आप कहोगे कि भाई आप ग्रैंड लीग की वीडियो में स्मॉल लीग की टीम दिखा रहे हो, देखो उसके पीछे बहुत बड़ा रीजन है। अगर आप लोग मिनी जीएल खेलना पसंद करते हो, आप कहोगे भाई मिनी जीएल क्या होती है? मिनी जीएल वो होती है जिसमें सामने आपके सौ मेंबर होते हैं, कई बार पांच सौ मेंबर वाली भी मिनी जीएल होती है, हजार मेंबर वाली भी मिनी जीएल होती है, पचास मेंबर वाली भी मिनी जीएल होती है। यानी कि जिसमें पचास, सौ, पांच सौ, हजार मेंबर आपके सामने होते हैं ना एज ओपोनेंट, तो उसे कहते हैं मिनी जीएल। और अगर आप इन मिनी जीएल को टारगेट करोगे, इन मिनी जीएल को जीतने की कोशिश करोगे, आसानी से जीत सकते हो। पता है कैसे? जो आप लोगों की स्मॉल लीग की टीम होती है, जैसे आज के मैच में मेरी स्मॉल लीग की टीम ये है, Dinesh Karthik, Wriddhiman Saha wicket keeping section में, बैटिंग सेक्शन में Virat Kohli, Faf du Plessis, Shubman Gill, Sai Sudharsan, David Miller, allrounder section में Jacks, Cameron Green, Omarzai, bowling section में सिर्फ राशिद खान। आप मोहित शर्मा को ले सकते हो, मिलर को हटा के और मोहित शर्मा को ले लो, उमरजाई को हटा के मोहित शर्मा को ले लो। इसमें कैप्टनसी मैंने विराट कोहली को दी है, वाइस कैप्टनसी शुभमन गिल को दी है। तो ये मेरी टीम है। अब मैं क्या करूंगा कि सेम टीम से ये वाले कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर लूंगा। अब मैं क्या करूंगा कि ये मेरी जो टीम है ना, इसी टीम में जस्ट अगर मैं कैप्टन वाइस कैप्टन को अगर रोटेट कर दूं तो ये जो पचास मेंबर, सौ मेंबर, पांच सौ मेंबर, हजार मेंबर वाली लीग है ना, ये मैं जीत सकता हूं। क्योंकि आप लोगों को पता होगा आपकी जो स्मॉल लीग की टीम है ना, वो सेफ टीम होती है, उसमें आपने वो खिलाड़ी पिक कर रखे होते हैं जिनका हेड टू हेड रिकॉर्ड, जिनका रिसेंट फॉर्म, जिनका वेन्यू रिकॉर्ड सब कुछ बेहतर होता है। तो यहां पर मैंने वो खिलाड़ी ही पिक करे हैं, इसलिए मैंने ये सेफ टीम बनाई है। इसमें सिर्फ कैप्टन वाइस कैप्टन को अगर रोटेट कर दो ना, तो आप मिनी जीएल वगैरह आसानी से विन कर सकते हो। तो अगर आप मिनी जीएल खेलते हो तो आपकी जो भी स्मॉल लीग की टीम है ना, उस स्मॉल लीग की टीम में जस्ट कैप्टन वाइस कैप्टन को अगर रोटेट कर दो तो आप मिनी जीएल आराम से विन कर सकते हो। ये चीज यहां पे ध्यान रख के चलिएगा। दोस्तों अब देखते हैं आज के मैच में आप लोगों को ग्रैंड लीग की टीम कैसे बनानी है। देखो छह ग्रैंड लीग की टीम आपको बना के दिखाऊंगा, लेकिन ये जो छह ग्रैंड लीग की टीम होने वाली है ना, ये सिर्फ और सिर्फ इंफॉर्मेशन के लिए होने वाली है। अगर इन ग्रैंड लीग की टीम्स को आप यूज करना चाहते हैं ना, तो इन ग्रैंड लीग की टीम्स में एक दो चेंजेस कर लीजिएगा ताकि यहां पर आपका और मेरा क्लैश ना हो, ये चीज यहां पे ध्यान रख के चलिएगा। मैं सिर्फ आपको कॉम्बिनेशन बता रहा हूं कि कॉम्बिनेशन आज के मैच में कैसे कैसे वर्क कर सकते हैं। देखिए सबसे पहला जो कॉम्बिनेशन है वो है भैया गुजरात के फेवर में। आज के मैच में गुजरात आती है पहले बैटिंग करने। अब आज के मैच में गुजरात आई पहले बैटिंग करने, तो गुजरात की तरफ से बल्लेबाज मैंने गिल को पिक करा, रिद्धिमान साहा को पिक करा, साई सुदर्शन को पिक करा, मिलर को पिक करा और उमरजाई को पिक करा। गुजरात आई पहले बैटिंग करने, गुजरात के पांच बल्लेबाज ले लिए। इन पांचों ने मिलकर यहां पर कम से कम बना दिए 180 रन या 200 भी बना दिए, तो यहां पर 200 का टारगेट मिल गया आरसीबी को। जब आरसीबी बैटिंग करने आती है तो आरसीबी की तरफ से यहां पर कोई ना कोई तो बल्लेबाज होंगे जो रन बनाएंगे, तो मैंने फाफ को पिक कर लिया, कैमरन ग्रीन को पिक कर लिया और विराट को पिक कर लिया। मैं मान के चल रहा हूं आरसीबी की तरफ से ये तीन बल्लेबाज होंगे जो मिलकर रन बनाएंगे। वो चाहे यहां पर 120 रन बनाए, 130 रन बनाए, जितने भी रन बनाए ये तीन मिलकर बनाएंगे। मैं यहां पर यह मान के चल रहा हूं कि जब आरसीबी बैटिंग करने आती है ना, गुजरात वाले आरसीबी के बल्लेबाजों को टारगेट चेज नहीं करने दे रहे, यानी कि आरसीबी आज का मैच जो है जीत नहीं पाएगी चेज करते हुए, तो उस कॉम्बिनेशन में ये टीम है। अब अगर मैंने बोला कि स्कोर यहां पर डिफेंड होगा तो ऑब्वियस सी बात है मुझे यहां पर गुजरात के बॉलर चाहिए, तो राशिद खान, मोहित शर्मा, नूर अहमद। नूर अहमद मेरे डिफरेंशियल खिलाड़ी, डेविड मिलर मेरे डिफरेंशियल खिलाड़ी, उमर जाई मेरे डिफरेंशियल खिलाड़ी, तीनों खिलाड़ियों को मैंने पिक करा। एक ही टीम में तीनों डिफरेंशियल खिलाड़ी को ट्राई करा। अब इस टीम में कैप्टनसी मैंने किसको दी? इस टीम में कैप्टनसी मैंने गिल को दे दी, वाइस कैप्टनसी मैंने राशिद खान को दे दी। पहले बैटिंग करते टाइम गिल के बल्ले से यहां पर सत्तर अस्सी रन आ जाएंगे। इसके अलावा जब सेकंड बैटिंग करते टाइम यहां पर गुजरात बॉलिंग कर रही बॉलिंग कर रही होगी तो यहां पर राशिद खान जो है कम से कम तीन विकेट निकाल देंगे। तो अगर गुजरात की आज के मैच में पहले बैटिंग आती है, ये टीम आप लोगों के लिए आज के मैच में वर्क कर सकती है। अब दूसरी टीम की तरफ बढ़ते हैं। दूसरी जो टीम है ये है कि अब यहां पर गुजरात की टीम आ रही है चेज करने। अभी तो गुजरात पहले बैटिंग करने आ रही थी, लेकिन अब आ गई गुजरात चेज करने, तो अब क्या करना है? देखो गुजरात आई यहां पर चेज करने, जो गुजरात के टॉप थ्री हैं यानी कि शुभमन गिल, साई सुदर्शन और रिद्धिमान साहा, ये तीन मिलके सारा टारगेट चेज करेंगे। आज के मैच में डेढ़ सौ का टारगेट दे आरसीबी की टीम, 160 का टारगेट दे या 170 का टारगेट दे, जितना भी टारगेट यहां पे आरसीबी की टीम गुजरात को देती है ना, वो यहां पर ये तीन बल्लेबाज मिलके चेज कर जाते हैं। तो पहले ये तीन बल्लेबाज मैंने पिक करे। अब इन्हीं में से मैं किसी को कैप्टन वाइस कैप्टन करूंगा तो गिल को कैप्टनसी दे दी, यहां पर रिद्धिमान साहा को मैंने वाइस कैप्टनसी दे दी। अब अगर मैं इन तीन को पिक करके जा रहा हूं तो ऑब्वियस सी बात है एक ही विकेट गिरेगी यहां पर गुजरात की। उस एक विकेट के लिए मुझे आरसीबी के किसी भी बॉलर को परेशान करने की जरूरत नहीं है, इसलिए मैंने सिर्फ और सिर्फ यहां पर जो है अपनी टीम में गुजरात के बॉलर पिक करे, राशिद खान, मोहित शर्मा, नूर अहमद, संदीप वॉरियर। मैं मान के चल रहा हूं ये चार बॉलर विकेट निकालेंगे। आरसीबी की तरफ से अगर मुझे बॉलर नहीं लेने तो मुझे बल्लेबाज लेने पड़ेंगे, तो मैंने Will Jacks को पिक कर लिया, कैमरन ग्रीन को पिक कर लिया, विराट को पिक कर लिया, दिनेश कार्तिक को पिक कर लिया। साथ ही साथ अगर आप देखोगे यहां पर मैंने फाफ डुप्लेसिस को भी अपनी टीम में ड्रॉप करा है, क्योंकि उनका हेड टू हेड और वेन्यू यहां पर खराब था तो उनको मैंने ड्रॉप कर दिया। मैं मान के चल रहा हूं कि यहां पर जो है फाफ नहीं चलेंगे आरसीबी की तरफ से, लेकिन Virat, Will Jacks, Cameron Green और दिनेश कार्तिक चल जाएंगे। इसमें कैप्टनसी मैंने गिल को दे दी, वाइस कैप्टनसी मैंने रिद्धिमान साहा को दे दी। अब ये वाली टीम देखना, ये जो टीम है ये है आज के मैच में रन फेस्ट वाली। ये टीम कब वॉक करेगी? जब पहली इनिंग में भी 200 बनेंगे और दूसरी इनिंग में भी 200 बनेंगे, तब ये टीम वॉक करेगी। और आपको बता दूं सैटरडे वाले दिन, यानी कि कल ही के दिन, आप आज संडे में वीडियो देख रहे हो, कल ही के दिन जो पहला मैच था दिल्ली वर्सेस मुंबई का, ये टीम वॉक करी थी, सेम टीम वॉक करी थी, बस यहां पर उन्होंने बल्लेबाजी बल्लेबाज लिए थे। तो ऐसी टीमें वर्क करती हैं, क्योंकि जिस तरीके की पिचेस अब बनाई जा रही है ना, ऐसी टीमें वर्क करती हैं, ये चीज ध्यान रखिएगा। तो यहां पर कोई भी पहले बैटिंग करे, कोई भी सेकंड बैटिंग करे, वो मैटर नहीं करता, लेकिन आपको बल्लेबाज ज्यादा लेने हैं। तो विराट को, फाफ को पिक कर लिया, Rajat Patidar, Cameron Green, Will Jacks. मैं मान के चल रहा हूं आरसीबी की तरफ से ये पांच अच्छा करेंगे, और यहां पर गुजरात की तरफ से शुभमन गिल, रिद्धिमान साहा, साई सुदर्शन और डेविड मिलर अच्छा करेंगे, इनको पिक कर लिया। बॉलिंग में मैंने दो ही बॉलर पिक करे, राशिद खान और लॉकी फर्गसन। मैं मान के चल रहा हूं ये दो बॉलर वो होंगे जो दो दो विकेट के आसपास निकाल के जाएंगे, तो इन दोनों को पिक कर लिया। आप चाहो तो यहां पर जो है लॉकी फर्गसन की जगह अगर नूर अहमद को ऐड करना चाहो, नूर अहमद को ऐड कर सकते हो। इसमें डिफरेंशियल खिलाड़ी मेरे यहां पर डेविड मिलर और लॉकी फर्गसन हो गए, दोनों को मैंने ऐड कर लिया। तो आप देखो मैंने यहां पर डिफरेंशियल खिलाड़ियों को यूज किस तरीके से किया है। मेरा मानना यहां पर यह है कि इस टीम में अगर ये टीम तब वर्क करेगी जब पहले बैटिंग और सेकंड बैटिंग करते टाइम 200 बनेंगे ना, तो ये टीम आपके लिए वर्क कर जाएगी। तो ये है आज के मैच में तीन ग्रैंड लीग की टीम्स। अब तीन ग्रैंड लीग की टीम्स आज के मैच में और देख लेते हैं। ये जो चौथी ग्रैंड लीग की टीम है ना, ये टीम आज के मैच में तब वर्क करेगी जब आज के मैच में टू पेस विकेट का यूज किया जाएगा। देखो मैं आपको पता है नरेंद्र मोदी स्टेडियम पे टोटल 11 पिच है, यहां पर एक दो पिचेस ऐसी है जहां पर बॉलर्स के लिए मदद है। तो अगर टू पेस विकेट का यूज किया जाता है तब आपको टीम कैसे बनानी है वो देखना। टू पेस विकेट का यूज किया जा रहा है तो यहां पर मैं मान के चल रहा हूं गुजरात जीतेगी, उस अकॉर्डिंग टीम है। तो मैंने नूर अहमद को पिक कर लिया, मोहित शर्मा को पिक कर लिया, राशिद खान को पिक कर लिया और लॉकी फर्गसन को पिक कर लिया, उमरजाई को पिक कर लिया, कैमरन ग्रीन को पिक कर लिया। अब यहां पर मैंने बोला टू पेस विकेट है। अब टू पेस विकेट पे आप हर तरीके के बल्लेबाज को तुम नहीं पिक कर सकते, जो टेक्निकल बल्लेबाज है जो थोड़ा संभल के खेलते हैं उन बल्लेबाजों को पिक करना है। मिलर संभल के खेलते हैं, साई सुदर्शन संभल के खेलते हैं, गिल थोड़ा सा जब शुरुआत में मूवमेंट होता है स्ट्रगल करते हैं, लेकिन ये इनका घर है, इस पे अच्छा करेंगे तो इनको पिक करा। विराट यार आरसीबी के तरफ से अकेला अच्छा कर रहे हैं, इनको पिक कर लिया। और इनसे संभल के आरसीबी में और कोई खेलता भी नहीं है तो मैंने इन्हीं को पिक करा और मैंने डीके को पिक करा क्योंकि रिद्धिमान साहा तो भैया ऐसे ट्रैक्स के ऊपर स्ट्रगल ही करते हैं। तो यहां पर वही बल्लेबाज मैंने पिक करे हैं जो टू पेस विकेट पे ठीक कर सकती है। बाकी मैंने रजत पाटीदार नहीं लिए, मैंने यहां पर Will Jacks को नहीं पिक करा, मैंने अपनी टीम में फाफ को नहीं पिक करा। इसके साथ साथ बहुत सारे ऐसे बल्लेबाज हैं मैंने जिनको नहीं लिया। रीजन एक ही है कि टू पेस विकेट पे आप हर तरीके के बल्लेबाजों को नहीं ले सकते। कैप्टनसी मैंने यहां पर कैमरन ग्रीन को दे दी, वाइस कैप्टनसी साई सुदर्शन को दे दी। Cameron Green with the bat and ball दोनों से काम आ जाएंगे टू पीस विकेट पे, और साई सुदर्शन मेरे वाइस कैप्टन है तो वो यहां पर एक साइड से एंकर करते हुए ऑटोमेटिक ही बड़ी पारी यहां पर खेल के चले जाएंगे। अब देख लेते हैं आज के मैच में ग्रैंड लीग की पांचवी टीम हमारी क्या रहेगी। यह जो पांचवी टीम है यह है बॉलर हैवी टीम। यहां पर मैंने ना बॉलर्स अपनी टीम में पिक करे हैं क्योंकि यहां पर एक आधी पिच आपको ऐसी भी देखने को मिलती है जिसमें बॉलर्स के लिए ज्यादा मदद है, बल्लेबाजों के लिए थोड़ी सी कम मदद है। अगर आज के मैच में पिच रिपोर्ट में आता है कि आज के मैच में पिच के ऊपर ग्रास भी है लेकिन पिच ड्रायर साइड पे है, तो आप इस टीम को यूज कर सकते हैं, ये टीम आपके लिए वर्क कर जाएगी। तो यहां पे राशिद खान को पिक करा, मोहित शर्मा को, लॉकी फर्गसन को, मोहम्मद सिराज को, नूर अहमद को, उमर जाई को, कैमरन ग्रीन को। यहां पर मैंने अपनी तरफ से वो बॉलर पिक करे जो मुझे लगता है यहां पर तीन तीन चार चार ओवर अपने स्पेल के करके जाएंगे। और यहां पर मैंने अपनी टीम में बैटिंग में विराट कोहली, शुभमन गिल, साई सुदर्शन और डीके को पिक करा क्योंकि यहां पर भी टू पेस वाला ही सिस्टम है कि यहां पर आप हर तरीके के बल्लेबाजों को नहीं ले सकते क्योंकि यहां पर वही बल्लेबाज आपको लेने हैं जो थोड़ा सा अपने आप को क्रीज पे टाइम दे, आराम आराम से खेल के तीस चालीस रन भी बना दे तो आपका काम हो जाएगा। कैप्टनसी मैंने फर्गसन, वाइस कैप्टनसी मोहित शर्मा को दी है। थोड़ा सा अनएक्सपेक्टेड कॉम्बिनेशन आप इसे कह सकते हो, बट मेरे हिसाब से ये कॉम्बिनेशन वर्क कर सकता है। अगर आरसीबी यहां पर लॉकी फर्गसन को डेथ देना तो ये कॉम्बिनेशन हंड्रेड परसेंट वर्क कर जाएगा। अब ये वाली टीम देखना यह है कि आरसीबी की बॉलिंग आज के मैच में हिट हो रही है। आप लोग हंसोगे कि भाई क्या को टीम बनाई है यार, हो सकता है आरसीबी की बॉलिंग हिट हो सकती है, भले ही इस साल अभी तक ऐसा कुछ हुआ नहीं है, बट एक आधे मैच में आपको होता हुआ दिख सकता है। तो इसलिए मैंने Lockie Ferguson, Yash Dayal, Mohammed Siraj, Cameron Green, Will Jacks को पिक करा क्योंकि आप ये चीज मानो कि आरसीबी एक ऐसी टीम है जो कब किसको हैरान कर दे आप नहीं मान सकते। पिछले मैच में अगर आपने देखा होगा हैदराबाद को हैदराबाद के घर पे आरसीबी हरा के आ गई थी। तो यहां पर मैंने अपनी टीम में पांच बॉलर पिक कर लिए और यहां पर बैटिंग में साई सुदर्शन, डेविड मिलर, शुभमन गिल को मैंने पिक करा। मेरे हिसाब से ये तीन ऐसे बल्लेबाज हैं गुजरात की तरफ से जो अच्छा कर जाएंगे। विराट को पिक कर लिया, फाफ को पिक कर लिया और रिद्धिमान साहा को यहाँ पे पिक कर लिया। कैप्टनसी मैंने फर्गसन को दी, वाइस कैप्टनसी मैंने यहाँ पर मोहम्मद सिराज को दी है। अगर यहाँ पर आरसीबी की पहले बॉलिंग आती है ये वाली टीम आपके लिए वर्क कर सकती है, लेकिन ये टीम आपको कब यूज करनी है, जब पिच रिपोर्ट में आता है कि तेज गेंदबाजों को शुरुआती ओवर्स में मूवमेंट मिलेगा। अगर तेज गेंदबाजों को मूवमेंट मिलता है ये टीम आपके लिए यहाँ पर वर्क कर सकती है। हालांकि इस टीम के चलने के चांसेस point zero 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 one percent है, बट आरसीबी देखो पिछले मैच में हैदराबाद को हैदराबाद के घर पे हरा के आई है, तो ये कॉम्बिनेशन बनाने में भी कोई एतराज नहीं है, पचासी रुपए लगेंगे, लेकिन ये टीम चली ना वन साइडेड, आप लोग इस टीम से यहां पर विन करके जाओगे, ये चीज यहां पे ध्यान रख के चलिएगा।
तो चलिए फिर इस ग्रैंड लीग की वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो के अंदर। जब तक के लिए bye bye, thank you so much दोस्तों।